हेलो दोस्तों, मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ Tradinglab चैनल पर। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे आ, तीन ऐसे स्टॉक की जो आ, बहुत ही अच्छी SUPPORT लिए हुए हैं और जो 200 पीरियड की एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज होती है उसके ऊपर SUPPORT लिए हैं और आपके लिए इंट्राडे और स्विंग TRADING में बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी ये स्टॉक्स आपको दे सकते हैं और इनका प्रॉपर TECHNICAL ANALYSIS करेंगे और इसमें क्या-क्या पैटर्न्स बन रहे हैं, कैसे कैंडल स्टिक्स बन रही हैं और आपके लिए कब-कब इसमें TRADING की अपॉर्चुनिटी आ सकती है, ये सारी चीज़ें दोस्तों इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इससे पहले दोस्तों एक अनाउंसमेंट, अगर आप Tradinglab का जो फ्री Intraday TRADING का और TECHNICAL ANALYSIS का कोर्स चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा Whatsapp का नंबर है। आपको एक TRADING ACCOUNT और डीमैट अकाउंट हमारे थ्रू ओपन कराना पड़ता है, सिर्फ एक TRADING ACCOUNT, और आपको ये जो कोर्स है प्रीमियम कोर्स 12 आवर्स का प्री रिकॉर्डेड वीडियोस ये फ्री ऑफ कॉस्ट वॉच करने के लिए अवेलेबल हो जाता है। तो अगर आप ये चाहते हैं तो आप मुझे डायरेक्टली अपना नाम, ईमेल और मोबाइल नंबर Whatsapp कीजिए। इसके कंटेंट इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हैं। तो दोस्तों डायरेक्टली चार्ट पे चलते हैं और चार्ट के ऊपर देखिए सबसे पहला जो स्टॉक निकल के आ रहा है वो है दोस्तों पिडिलाइट। पिडिलाइट इंडस्ट्रीज आपको पता है, फेविकॉल आपने यूज़ किया है, फेविकॉल इसी का ब्रांड है पिडिलाइट का। और यहाँ पे पिडिलाइट इंडस्ट्रीज जो है वो देखिए, मैंने यहाँ पे आपको मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पे लेआउट में स्टडीज़ में जाके मैंने एक मूविंग एवरेज यहाँ लगाई है जो कि 200 पीरियड की एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है और इसको मैंने कलर दे दिया है दोस्तों ब्लैक, और ये वाली एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज आपकी ये लाइन है। देखिए ये बहुत टाइम से पिडिलाइट में फ्लैट चल रही है और देखिए आपको 200 पीरियड की एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का कॉन्सेप्ट पता ही है। जब भी कोई स्टॉक 200 पीरियड की एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को कंसिडरेबली ब्रेक करता है तो या और कंसिडरेबली ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ ब्रेक करता है तो स्टॉक बुलिश या बेरिश एक आपके लिए कंटेंडर हो जाता है जो कि आप वॉच लिस्ट पे ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए जो 200 पीरियड की एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज होती है वो आपके लिए SUPPORT या रेजिस्टेंस का काम करती है। देखिए जब भी स्टॉक इसके ऊपर कहीं पे देखिए SUPPORT लेता है तो वहां से एक बुलिश मूव आने के चांसेस हो जाते हैं और जब भी कोई स्टॉक इससे थोड़ा सा नीचे की तरफ ब्रेक करता है तो नीचे जाने के। देखिए बहुत टाइम से पिडिलाइट जो है <clears throat> आपने देखा होगा कि ऊपर की तरफ देखिए नीचे की तरफ आया था, नीचे की तरफ आने के बाद वापस 200 पीरियड की एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को ऊपर की तरफ जो है ऊपर की तरफ इम्पल्स दे गया। देखिए यहाँ पे भी इसने यहाँ पे आया सपोर्ट ली वापस ऊपर की तरफ, यहाँ पे आया सपोर्ट ली वापस ऊपर की तरफ, यहाँ पे आया सपोर्ट ली वापस ऊपर की तरफ, फिर आया फिर सपोर्ट ली वापस ऊपर की तरफ। अब देखिए अब यहाँ पे रिसेंटली जब ये स्टॉक मार्केट इतना नीचे आई थी, क्रैश हुआ था, तो यहाँ पे मार्च और अप्रैल में ये आया नीचे, यहाँ पे 1300 के लेवल पे, 1200 1300 के लेवल पे घूमता रहा, उसके बाद वापस ऊपर की तरफ। और देखिए अब फिर से यही सिचुएशन है कि यहाँ पे इसने एक तरह से सपोर्ट ली है और सपोर्ट लेने के बाद अभी अभी इसने 200 पीरियड की एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को ऊपर की तरफ ब्रेक किया है। ऊपर की तरफ देखिए, ऊपर की तरफ पिछली अगर 10 कैंडल्स आप कंपेयर करें वॉल्यूम को, तो यहाँ पे वॉल्यूम आपकी निकल के आ रही है एक मिलियन के आसपास, जो कि पिछली 10 वॉल्यूम्स का एवरेज 500 के का डबल आ रही है। और देखिए जो आ, पिछला ट्रेडिंग डे था वो आ, देखिए वो यहाँ पे जो है बियरिश रहा, लेकिन इसने यहाँ पे 200 पीरियड की एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज पे सपोर्ट ली और इसने पहले ब्रेक किया, ब्रेकआउट दिया, फिर रीटेस्ट किया और रीटेस्ट के बाद अब ये वापस जो है ऊपर की तरफ जूम करने के लिए बिल्कुल तैयार है। और नेक्स्ट ट्रेडिंग डे में, नहीं तो next to next trading day में दो से तीन दिन में आपको ये एटलीस्ट फोर एटलीस्ट आपको ये टू टू थ्री परसेंट का आ, जो है रिटर्न देने के लिए की संभावना ज़्यादा रखता है, प्रोबेबिलिटी इसमें बहुत हाई है। दूसरा जो स्टॉक है दोस्तों वो है ग्लेनमार्क। ग्लेनमार्क आपको पता होगा, ग्लेनमार्क एक जो है मेडिसिन एक ड्रग भी बना रहा है, जो कोविड नाइन्टीन की जो ड्रग है उसके ट्रायल्स भी ग्लेनमार्क ने स्टार्ट कर दिए हैं। तो फार्मा आपको पता ही है, फार्मा ओवरऑल 25 टू 30 परसेंट आपका अप गया है, 25 टू 30 परसेंट फार्मा सेक्टर जो है अप गया है, क्योंकि फार्मा सेक्टर काफ़ी इन्वॉल्व है रिसर्च में और इनकी जो मेडिसिन्स हैं उनकी उनकी जो डिमांड है वो बहुत ज़्यादा है और सप्लाई चेन पूरी तरीके से डिसरप्ट हुई हुई है। तो इनको इनकी जो डिमांड है वो डिमांड ज़्यादा के चक्कर में लोग जो जो क्रिटिकल इलनेस है उनके जो पेशेंट्स हैं वो अपनी मेडिसिन्स छः छः महीने की स्टॉक करके रखे हैं। तो यहाँ पे देखिए काफ़ी टाइम से देखिए यहाँ इसने रैली किया अप्रैल में और अप्रैल के बाद यहाँ ये कंसोलिडेशन दे रहा है, बहुत ही ब्यूटीफुल। अगर आप इसको सेगमेंट लगाएंगे यहाँ पे और यहाँ पे सेगमेंट लगा के दोस्तों यहाँ देखेंगे तो ये देखिए बहुत ही ब्यूटीफुल जो है यहाँ फ्लैग का पैटर्न बन रहा है और 200 पीरियड की एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज पे ये रेजिस्टेंस ले रहा है, लेकिन नीचे जाने नीचे भी नहीं जा रहा है। आप अगर ये देखेंगे नीचे का इसका तो इसकी ट्रेंड लाइन जो है वो आपको अप जाती हुई दिखेगी, ये वाली ट्रेंड लाइन आपको अप जाती हुई दिखेगी। तो इसका जो इसका जो ओवरऑल स्ट्रक्चर बन रहा है दोस्तों वो एक कंसोलिडेशन का बन रहा है और अब ये इस कंसोलिडेशन से निकलने के लिए तैयार है। दो से तीन दिन या एक से दो दिन में ट्रेडिंग डे में ये अपनी कंसोलिडेशन को ब्रेक करके और मुझे मेरे एनालिसिस के अकॉर्डिंग ये एक बुलिश ब्रेकआउट दे सकता है ऊपर की तरफ। और 200 पीरियड की जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज इसकी आ रही है 359 पे, इसको ब्रेकआउट करके काफ़ी एक बुलिश कैंडल के साथ ऊपर जा सकता है। आपको ये आपके वॉच लिस्ट पे ये स्टॉक डेली रहना चाहिए। जिस दिन आपको इसमें स्ट्रॉन्ग ट्रेंड दिखता है इंट्राडे में तो आप उसमें उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। दो से एक से दो परसेंट, दो से तीन परसेंट इसमें देखिए ऐसी जो ये बुलिश कैंडल आई थी, ऐसी बुलिश कैंडल इसमें बन सकती है क्योंकि अप्रैल पंद्रह अप्रैल के बाद आ, ये पंद्रह मई और अब यहाँ पे ये बाईस मई तक ऐसे ही कंसोलिडेशन में चल रहा है। तीसरा जो स्टॉक निकल के आ रहा है दोस्तों वो है आपका टीसीएस। टीसीएस में देखिए बहुत ही ब्यूटीफुल, बहुत ही ब्यूटीफुल। देखिए अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये स्टॉक यहाँ पे एक रेंज बाउंड हुआ, उसके बाद इसने इस रेंज को, इस लेवल को यहाँ पे ब्रेक किया और इस लेवल को ब्रेक करने के बाद वापस इस लेवल पे देखिए यहाँ ब्यूटीफुल सपोर्ट ले रहा है। वापस सपोर्ट लेने के बाद ये 200 पीरियड की जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज आ रही है, ये 200 पीरियड की एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को इसने लास्ट जो ट्रेडिंग डे था इसमें ब्रेक किया है। 200 पीरियड की एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज अगर आप देखोगे तो 2009.76 पे है और इसने ब्रेक करके जो क्लोजिंग दी है वो 2019.74 पे दी है। और वॉल्यूम्स आपको बता रही है कि इसमें दबा के एक्यूमुलेशन चल रहा है। एक्यूमुलेशन मतलब स्टॉक एक्यूमुलेट किया जा रहा है, इसको, इसके स्टॉक को जो बड़े बिग प्लेयर्स हैं वो एफ I eyes हैं वो इसको एक्यूमुलेट कर रहे हैं। और देखिए double bottom, beautiful double bottom, और डबल बॉटम भी कहाँ बना, पिछली जो रेजिस्टेंस थी वो सपोर्ट बन गई और वहाँ पे बना। और ये वाला लेवल इसके लिए इंपॉर्टेंट है। और ये वाला लेवल देखिए अभी इसने 200 पीरियड की एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को ब्रेक किया है और अगर ये इस लेवल के ऊपर कहीं पे क्लोजिंग देता है तो वापस आप देखिए इस आ, वापस आप इसका रीटेस्ट देखने के बाद इसको जूम होता हुआ यहाँ पे प्रोबेबिलिटी इसकी ज़्यादा है कि वापस इसमें जूम होता हुआ इस लेवल को रीटेस्ट करेगा। यहाँ पे कुछ कैंडल स्टिक का एक सपोर्ट का साइन बनेगा तो आपके लिए कंफर्मेशन आ जाएगा कि ये एक ऊपर जाने की संभावना ज़्यादा रखता है। तो ये दोस्तों मैंने तीन स्टॉक्स आपके साथ शेयर किए, हाई प्रोबेबिलिटी, हाई प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा हाई संभावना वाले, पिडिलाइट, ग्लेनमार्क और टीसीएस। पिडिलाइट आपका नॉर्मल जो आपका कंज्यूमर गुड्स का स्टॉक है, टीसीएस आपका आईटी सर्विसेज का स्टॉक है और ग्लेनमार्क आपका फार्मा का स्टॉक है। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। दोस्तों पसंद आया है तो ज़रूर दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा ताकि उन्हें भी इस फ्री चैनल के माध्यम से सीखने का मौका मिले और वो भी इस फ्री चैनल के माध्यम से सीख सके। और टेलीग्राम चैनल का लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप टेलीग्राम चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हैं और रेगुलर जो वीडियो अपडेट्स हैं, रेगुलर जो भी मेरी अपडेट्स आती हैं वो टेलीग्राम चैनल पे ज़रूर आती हैं और आप वहां से उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। थैंक यू दोस्तों।